नमस्कार साथियों, मैं मनीष पाल आप सभी का आपके अपने चैनल लर्न एंड Share में तहे दिल से स्वागत और अभिनंदन करता हूं। तो आज जो मैं लेकर के आया हूं वो झारखंड का MODEL PAPER है। झारखंड में जो पेपर हो रहे हैं वो Term 1 और Term 2 में हो रहे हैं, बट एक ही दिन में हो रहे हैं वो दोनों। तो आप पहले अपन पहले Term 1 का करेंगे जो ऑब्जेक्टिव बेस है, ठीक है। Term 1 के जो क्वेश्चन हैं ये ऑब्जेक्टिव हैं। 40 मार्क्स का पेपर है, 40 क्वेश्चन आपको यहाँ पे मिलेंगे, 1.5 घंटे का टाइम आपको यहाँ पे मिलेगा। और फिर बाद में हम जो Term 2 का जो सब्जेक्टिव पेपर होगा जिनमें आपको आंसर्स लिखने हैं वो वाला भी हम लोग आज डिस्कस कर लेंगे। तो पूरा जो MODEL PAPER आप लोगों के सामने होगा, इनमें दोनों में 5-5 मॉडल सेट आपको दे रखे हैं। मैंने फिफ्थ ही मॉडल सेट यहाँ पे करा रहा हूँ और फिफ्थ ही मॉडल सेट वहाँ पे करा रहा हूँ। वैसे बाकी सभी ईजी है, ऐसी कोई बात नहीं है कि ये कठिन है बाकी ईजी है या ये ईजी है बाकी कठिन है, सब एक जैसे हैं, ठीक है। तो अपन शुरू करते हैं। ये जो बाकी दिशा निर्देश है, दिशा निर्देश आप पढ़ते रहिएगा, बाकी इसमें कुछ नहीं है कि सारे के सारे 40 प्रश्न आपको करने हैं, उत्तर अनिवार्य है, हर के लिए एक अंक निर्धारित है, सारी नॉर्मल बातें, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व का नारा किस क्रांति की देन है? रूसी क्रांति, फ्रांसीसी क्रांति, अमेरिकी क्रांति और भारतीय क्रांति। तो भैया बिल्कुल आसान सा जवाब हमारा आना चाहिए, वो है फ्रांसीसी क्रांति। देखो मेरी बात ध्यान रखा करो, कुछ को चीजें ऐसी भी होती है कि हम एलिमिनेट कर सकते हैं, काट सकते हैं। रूसी क्रांति हम लोगों ने भी टेंथ में थोड़ी पढ़ी है, नाइन्थ में पढ़ी थी, ठीक है। अमेरिकी क्रांति की भी छोड़ो, भारतीय क्रांति, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की बात हो रही है, ये क्रांति अभी यहाँ पे बात है नहीं। हमने बल्कि हमने खुद ने फ्रांसीसी क्रांति से प्रेरणा ली है स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व की बात, ठीक है। फिर बात क्वेश्चन नंबर 2, बिस्मार्क जर्मनी का प्रथम चांसलर कब बनता है? तो 1871 की बात सही है, 1871 में वो प्रथम चांसलर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मनुष्य स्वतंत्र पैदा हुआ है किंतु वह सर्वत्र बंधनों में जकड़ा हुआ है, ये कथन किस दार्शनिक का है? दिद्रो, वोल्टेयर, रूसो और मॉन्टेस्क्यू। तो भैया देखो मनुष्य स्वतंत्र पैदा हुआ, पर अब ये आप देखिएगा जो फ्रांसीसी क्रांति का जो दौर रहता है ना, उस दौर में क्या होता है, बहुत से दार्शनिक, बहुत से फिलोसफर, बहुत से विचार क्या होते हैं पैदा होते हैं, अपनी किताबें लिखते हैं और उनके विचार पूरे दुनिया में और उस देश में विशेष करके क्या है फैलते हैं। तो ये जो विचार है वो किसका है? ये रूसो भैया का है, ठीक है। ये किसका है? रूसो भैया का है। किसके कल्पनादर्श यूटोपिया में एक आदर्श समाज की कल्पना की गई है? मैथ्सनी, नेपोलियन, कार्ल कैस्पर या फ्रेडरिक सारियू। तो किसके में? फ्रेडरिक सारियू, जिसने 1848 में क्या 3 चित्र भी चित्रित किए थे। किसके कल्पना दर्श की ऐसा यूरोप होना चाहिए, ऐसा विश्व होना चाहिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यंग इटली की स्थापना किसने करी है? रूसो, मैथ्सनी, वोल्टेयर और लेनिन। तो बिल्कुल सही आंसर है मैथ्सनी। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है हमारे लिए। क्वेश्चन नंबर 6, असहयोग आंदोलन की समाप्ति किस घटना से हुई है? काकोरी कांड से, दांडी यात्रा, चोरी चोरा हिंसात्मक घटना या जालियांवाला बाग की घटना, ठीक है। तो यहाँ पे सही आंसर चोरी चोरा हिंसात्मक घटना है, ठीक है। जालियांवाला बाग की घटना के बाद कौन सा सत्याग्रह वापस ले लिया जाता है? कौन सा? रोलेट सत्याग्रह वो वापस बापू ले लेते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब हुई? 1925, 40, बयालीस या पैंतालीस? तो सही आंसर उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में होती है। आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस से बापू भाषण देकर के करो और मरो का नारा देकर के इस क्रांति की शुरुआत करते हुए कहते हैं कि अंग्रेज भारत छोड़ो। क्या करो? अंग्रेज भारत छोड़ो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गदर पार्टी की स्थापना किसने करी है? भगत सिंह, लाला हरदयाल, सुभाष चंद्र बोस, लाला लाजपत राय। इसका सही आंसर है लाला हरदयाल। ठीक है, सही आंसर है लाला हरदयाल। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। स्वदेशी आंदोलन की प्रेरणा से भारत माता की छवि को किसने चित्रित किया था? सुभजीत आचार्य ने, बंकिम चंद्र चटर्जी ने, अबिंद्रनाथ टैगोर ने, रविंद्रनाथ टैगोर ने। तो सही आंसर है बंकिम चंद्र चटर्जी ने। रविंद्रनाथ टैगोर जी ने क्या करा है? हमारा राष्ट्रगान लिखा है। फिर नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। खुदाई खिदमतगार की स्थापना किसने करी है? मुख्तार अहमद खां, मौलाना अब्दुल कलाम आजाद भारत के पहले शिक्षा मंत्री, अब्दुल गफार खान जिन्हें गांधीयन फ्रंटियर भी कहा जाता है। तो सही आंसर कौन है? अब्दुल गफार खान है। और ये ऐसे शख्स हैं जो भारत के विभाजन के खिलाफ थे, ये कह रहे थे कि भारत का विभाजन नहीं होना चाहिए, पर किसी ने सुनी नहीं। मौलाना मोहम्मद अली और शौकत अली खिलाफत आंदोलन के दोनों भाई, ठीक है, तो पर सही आंसर क्या है? अब्दुल गफार खान। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा नवीकरणीय संसाधन नहीं है? बहुत ध्यान से, नहीं है पूछा है तो ये देख लो नवीकरणीय है कौन कौन से। जल संसाधन नवीकरणीय है, बिल्कुल सही बात है। पवन नवीकरणीय है, सौर ऊर्जा भी नवीकरण है, तो कौन सा नवीकरण नहीं है? कोयला नवीकरण नहीं है। तो सही आंसर कौन सा है? नहीं है वही सही है, तो कोयला हमारा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कितने किलोमीटर के बाद किसी देश का महासागरीय संसाधनों पर अधिकार नहीं है? 200 किलोमीटर के बाद क्या हो जाता है? किसी के देश का अधिकार नहीं होता, वो अंतरराष्ट्रीय सीमाओं के अंदर आ जाता है। भारत के कुल क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत क्षेत्र पर पठारी भाग है? तैंतालीस प्रतिशत, सत्ताईस प्रतिशत, तीस प्रतिशत या चालीस प्रतिशत? सही आंसर है सत्ताईस प्रतिशत में क्या है? पठार का भाग होता है। तो फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मृदा अपरदन का कौन सा कारण नहीं है? तो देखिए मृदा अपरदन का जल भी कारण है, वायु भी कारण है, हिम बर्फ है, तो वन जंगल, देखो जंगल आप ज्यादा ज्यादा लगाओगे तो वो मृदा अपरदन को रोकेगा, तो वन बिल्कुल भी कारण नहीं है। ये तीनों क्या हो जाते हैं? गलत हो जाते हैं और ये हमारा सही आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। भारत में उपलब्ध स्तनधारियों में से कितने प्रतिशत को लुप्त होने का खतरा है? दस प्रतिशत, बीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत या चालीस प्रतिशत? सही आंसर है बीस प्रतिशत। सभी क्वेश्चन बुक में से पूछे गए हैं, इतना चिंतित होने वाली बात नहीं है। आप लोगों ने अगर वीडियोस को सही से देखा होगा तो आपको पता होंगे। फिर आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सदाबहार वृक्ष चीड़ एक औषधीय वनस्पति है, ये किस राज्य में पाया जाता है? बिहार में, झारखंड में, मध्य प्रदेश या हिमाचल प्रदेश? याद है हम लोगों ने हिमालयन यव के बारे में पढ़ा था, हिमालयन यव, ठीक है, पढ़ा था ना हिमालयन यव। तो वो क्या है? पहाड़ी, देखो पहले बात तो हिमालयन पे ही पाया जा रहा है, नाम से हिमालयन यव है। तो बिहार में, मध्य प्रदेश में, झारखंड में तो हिमालय है नहीं, बचा कौन सा? हिमाचल प्रदेश, तो सही कर दो फिर। नेक्स्ट, पेड़ एक विशेष असीमित दयालु और उदारपूर्ण जीवधारी है और जो अपने सतत पोषण के लिए कोई मांग नहीं करता और दानशीलता पूर्वक अपने जीवन की क्रियाओं को भेंट करता है। यह सभी की रक्षा करता है और स्वयं पर कुल्हाड़ी चलाने वाले विनाशक को भी छाया प्रदान करता है। यह कथन किसका है? और इस कथन से मैंने चैप्टर की भी शुरुआत करी थी मेरे प्यारे बच्चों। किसका है? महात्मा गांधी, गौतम बुद्ध, विनोबा भावे और सुंदरलाल बहुगुणा। सही आंसर है गौतम बुद्ध। भगवान बुद्ध का, महात्मा बुद्ध का यह विचार था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। विश्व में कुल आयतन का लगभग कितना प्रतिशत भाग महासागरों में पाया जाता है? देखिए अब यहाँ पे आपको थोड़े से क्वेश्चन को सही से समझने की जरूरत है। महासागरों में पाया जाता है, यह पूछ रहा है जो टोटल पानी है, जल है, उसका कुल जल का कितना भाग है महासागरों में। कुछ क्वेश्चंस में मिसप्रिंटिंग है, सही से नहीं है तो उनको आप समझते जाइएगा। कितना प्रतिशत है? इकहत्तर, नब्बे, छियानवे पॉइंट पांच या तीन पॉइंट पांच। सही आंसर है छियानवे पॉइंट पांच प्रतिशत क्या है महासागरों में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुउद्देशीय परियोजनाओं का कौन सा लाभ है? बाढ़ पर नियंत्रण होना बहुउद्देशीय परियोजनाओं का लाभ है, बिल्कुल सही है। सिंचाई की सुविधा भी है, जल विद्युत उत्पादन भी है, तो उपरोक्त सभी है। और इसको आधुनिक भारत का मंदिर किसने कहा था? जवाहरलाल नेहरू जी ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पश्चिमी राजस्थान में वर्षा जल संग्रहण की रीति किस कारण से कम हो रही है? वर्षा नियमित होने से, भाई वर्षा कंटिन्यूसली हो रही है। इंदिरा गांधी नहर से बारहमासी जल सुविधा से, भूमिगत जल स्तर की कमी हो जाने से, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर है इंदिरा गांधी जो नहर आई है उसे बारहमासी क्या है, जल सुविधा हो रही है। एक्चुअल में क्या है कि जब लोगों को सब कुछ मिलने लग जाता है ना तो वैल्यू कम कर देते हैं, ठीक है ना। जब अब यहाँ पे गारंटी मिल गई कि भाई इंदिरा गांधी नहर से क्या हमें पानी मिलता रहेगा, बारह महीने में पानी आता रहेगा, तो फिर क्यों सेव करें? सेव करने की जरूरत क्यों है? क्या जरूरत है सेव करने की, बचाने की जरूरत क्या है? तो फिर उन्होंने चिंता छोड़ दी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। किसी देश की राष्ट्रीय आय को उसकी कुल जनसंख्या भाग देने पर निम्नलिखित में से क्या प्राप्त होगा? मतलब भाई टोटल जो कुल आय है देश की, वो कुल आय बटा कुल जनसंख्या देश की, ये क्या कहलाएगा? बोल, आप बोलोगे सर ये तो औसत आय कहलाएगा। तो इसमें क्या क्या दिया हुआ? प्रति व्यक्ति आय, सकल घरेलू उत्पाद, मानव विकास सूचकांक और सकल राष्ट्रीय उत्पाद। तो बोले सर औसत आय तो है नहीं, तो बच्चों मैंने ये भी तो पढ़ाया था औसत आय को प्रति व्यक्ति आय भी बोलते हैं, तो सही आंसर हमारा प्रति व्यक्ति आय हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 22। एक अमीर परिवार की लड़की के लिए विकासात्मक लक्ष्य क्या हो सकता है? तो एक अमीर परिवार की जो लड़की है उसके लिए विकासात्मक कार्य क्या है? अधिक दिनों तक काम मिले, काम की क्या जरूरत है, पैसा खूब है, ठीक है ना, हमारा चाचा विधायक है। उसके भाई को जितनी स्वतंत्रता मिलती है उतनी ही स्वतंत्रता उसे भी मिले, बिल्कुल ये पॉइंट सही है, ठीक है। तो आंसर तो यही है, फिर भी आगे के पॉइंट पढ़ लेते हैं। बेहतर मजदूरी मिले, जब काम ही नहीं चाहिए तो <laughs> मजदूरी किस चीज की लेगी। अधिक बिजली प्राप्त हो तो बिजली बिजली की भी कोई चिंता नहीं। क्या बोला है, अमीर परिवार की लड़की है वो, ठीक है, अमीर परिवार की लड़की है तो सब कुछ है, जरूरत किस बात की है, बराबर की स्वतंत्रता की जरूरत है, क्योंकि सामाजिक सुख भी हम लोग जीवन में चाहते हैं, हम लोगों ने पढ़ा है। शिशु मृत्यु दर क्या सूचित करता है?
पहला है सात वर्ष या उससे अधिक आयु के लोगों में साक्षर जनसंख्या नहीं, ये क्या दिखाता है? साक्षरता दर है उसको दिखाता है। किसी वर्ष में पैदा हुए एक हजार जीवित बच्चों में से एक वर्ष की आयु से पहले मर जाने वाले बच्चों का अनुपात, तो बिल्कुल सही बात है, यहाँ पर आंसर आप बी कर दीजिए कि एक हजार पे जितने बच्चे आज हमारे जीवित है और एक साल से पहले के उनमें कितने बच्चे मर गए हैं वो क्या कहलाएगा? हमारा शिशु मृत्यु दर कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से ऊर्जा के मुख्य स्रोत कौन कौन से हैं? मेन सोर्सेस कौन कौन से हैं ऊर्जा के? देखिए कोयला बिल्कुल है, पेट्रोलियम भी है, विद्युत भी है और उपरोक्त सभी आ गए, क्योंकि हम लोगों ने क्या है परंपरागत ऊर्जा के स्रोत और गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत दोनों पढ़ रखे हैं, तो दोनों में से कोई ना कोई से आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी आर्थिक गतिविधियां तृतीयक क्षेत्र में नहीं आती है? नहीं आती है भैया। बैंकिंग आती है, अध्यापन, टीचर क्या है सर्विस ही तो दे रहे हैं, सेवाएं तो कर रहे हैं, तो ये भी आती है। किसी कॉल सेंटर में काम करना, ये भी बिल्कुल सर्विस देने वाली बात है। मधुमक्खी का जो पालन है ना, ये भैया इसमें नहीं है, और जो गलत है वही सही है, क्योंकि नहीं बोला गया है बच्चों, तो ये गलत हो जाएगा, सही मधुमक्खी पालन कहलाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनरेगा का विस्तारित रूप चुने। मनरेगा की जो फुल फॉर्म है वो चुननी है, मोहन गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम। बताओ, सरकार के भी मुझे सोचने वाली बात है थोड़ी सी, कुछ भी नाम डाल दो, मोहन डाल दो, ठीक है ना, और कुछ नाम डाल दो, मतलब इतना तो बच्चों को पता है कि <laughs> महात्मा गांधी के नाम से है, तो वैसे मोहन, ठीक है, मोहन गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम काट दो, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम, महात्मा गांधी राष्ट्रीय गारंटी समूह गलत है, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार भी गलत है। सही आंसर कौन सा है? महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम इसकी सही फॉर्म है। फिर आते हैं किसी वर्ष में डैश के कुल मूल्य को सकल घरेलू उत्पाद कहा जाता है। सभी वस्तु और सेवाओं, बिल्कुल सही बात है, परंतु अभी रुको रुको जरा रुको, सभी अंतिम वस्तु और सेवाओं को, ये बात ठीक है, सभी अंतिम वस्तु और सेवाओं का जो बाजार मूल्य होगा उसे क्या कहा जाता है? सकल घरेलू उत्पाद कहा जाता है। मध्यवर्ती वस्तु और सेवाओं का, ये तो गलत है। सभी मध्यवर्ती और अंतिम वस्तु और सेवाओं का नहीं, ये मध्यवर्तियों की कीमत तो अंतिम में मिली हुई है ना बच्चों, तो ये भी गलत हो गया। तो सही आंसर हमारा क्या होगा? अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है सलमा एक सरकारी अस्पताल में नर्स का कार्य करती है, सलमा किस क्षेत्र की गतिविधि में संलग्न है? ठीक है, प्राथमिक क्षेत्र में है, द्वितीयक में है, असंगठित में है या संगठित में है? देखो वैसे तो ये जो नर्स का काम कर रही है वो सेवा का काम कर रही है, तो तृतीयक क्षेत्र इसका ऑप्शन होना चाहिए, वो है नहीं, तो ये सही किसमें है? संगठित इसका आंसर होगा। नेक्स्ट, भारत के किस क्षेत्र में छुपी हुई बेरोजगारी पाई जा सकती है? औद्योगिक क्षेत्र, कृषि क्षेत्र या सेवा क्षेत्र, या इनमें से कोई नहीं? देखो वैसे तीनों क्षेत्रों में क्या है, छुपी हुई बेरोजगारी पाई जा सकती है, पर मुख्यतः जो है वो कृषि क्षेत्र में हमें देखने को मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्षेत्र के श्रमिक माल का उत्पादन नहीं करते। कौन सा क्षेत्र ऐसा है जो माल का उत्पादन नहीं करता? किसका करता है? सेवाओं का उत्पादन करता है। तो सही आंसर हमारा क्या होगा? तृतीयक क्षेत्र, सी। क्वेश्चन नंबर 31, बेल्जियम में सत्ता की साझेदारी के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? मतलब गलत कथन कौन सा है?
और किसके बारे में पूछ रहा है? बेल्जियम की सत्ता की साझेदारी के बारे में। केंद्रीय सरकार में डच और फ्रेंच भाषी मंत्रियों की संख्या समान है, मतलब ये बात तो सही है। और जो सही है, जब गलत पूछता है, जो सही है वो गलत है और जो गलत है वो सही है, ठीक है। राज्य सरकारें केंद्रीय सरकार के अधीन नहीं है, सही बात है, नहीं है ना वहां की सरकार, बिल्कुल सही बात है। बेल्जियम में अलग सरकार है, बिल्कुल सही बात है, अलग है। पूरा सेंटेंस पढ़ो बच्चों। इसमें डच व फ्रेंच समुदाय का असमान, असमान प्रतिनिधित्व है, अलग अलग प्रतिनिधित्व है, किसी को ज्यादा किसी को कम प्रतिनिधित्व। ये बात सही है क्या? ये बात सही है क्या? गलत बात है। सबको क्या था? समान प्रतिनिधित्व। एक शब्द बच्चों, एक शब्द अगर ये मैं अ काट दूं ना तो ये आंसर हमारा क्या हो जाएगा? राइट वाला टिक लग जाएगा। केंद्रीय एवं राज्य सरकार के अलावा यहाँ एक तीसरे स्तर की सरकार है, सामुदायिक सरकार भी काम करती है, बिल्कुल सही बात है। तो हमारा आंसर जो गलत है वो सही है, गलत कौन सा है? ग है, सी है, तो हमारा आंसर सही कौन सा है? सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाइए। संघात्मक शासन प्रणाली वाला देश इनमें से कौन सा नहीं है? संयुक्त राज्य अमेरिका, श्रीलंका, बेल्जियम और ऑस्ट्रेलिया। देखो इसका, इसका और इसका उदाहरण हमने पढ़ा है संघात्मक में, तो सही आंसर कौन सा? श्रीलंका। इसको एकात्मक ही मान करके चल रहे हैं। निम्न में से किस देश में एकात्मक शासन व्यवस्था है? भारत, स्विट्जरलैंड, संयुक्त राज्य अमेरिका, श्रीलंका। तो सही आंसर इसका श्रीलंका। तो दो क्वेश्चन बैक टू बैक दे रहे हैं <laughs> बिल्कुल, क्या मतलब क्या पेपर बना रहे हैं यार। शिक्षा किस सूची में शामिल होती है भैया? शिक्षा संघ सूची में है, राज्य सूची में है या समवर्ती में, या इनमें से कोई नहीं? तो शिक्षा किसमें है? समवर्ती सूची में है, जिसमें राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों मिलकर के कानून बना सकती है। नेक्स्ट में आ जाओ भैया, भारत में स्थानीय शासन प्रणाली कितने स्तर की है? एक स्तरीय, द्विस्तरीय, त्रिस्तरीय, पंचस्तरीय। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो स्थानीय शासन प्रणाली, इसमें थोड़ा सा क्वेश्चन में आप बदलाव कर लीजिए। स्थानीय शासन प्रणाली ग्रामीण आप लगा लीजिए, ग्रामीण स्थानीय शासन प्रणाली वो कितने स्तर की है? वो त्रिस्तरीय है। सबसे पहले ग्राम पंचायत, फिर पंचायत समिति और फिर जिला परिषद, ठीक है। अब इसने बोला स्थानीय शासन प्रणाली, भाई ये कितने स्तर की है? गांवों की अलग एक स्तर और शहरों की अलग एक स्तर, अलग अलग है ना। नगरीय शासन व्यवस्था अलग है और ग्रामीण शासन व्यवस्था वो अलग है, पर ये तो पूछा है स्थानीय शासन व्यवस्था है, ये क्वेश्चन ही गलत है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, संघीय सरकार की एक विशेषता नहीं है। भैया संघीय सरकार की विशेषता नहीं है, जहां नहीं है या गलत है लगता है वहां क्या होगा? सही तो गलत होगा और गलत ही सही होगा। राष्ट्रीय सरकार अपने कुछ अधिकार प्रांतीय सरकार को दे देती है, सही बात है, सही बात है तो सही कर दो। याद रखना जो सही है वो गलत है और जो गलत है वो सही है। अधिकार विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच बढ़ जाते हैं। संघीय सरकार की बात कर रहा, संघीय सरकार की, सरकार के विभिन्न स्तरों की बात कर रहा है तो इसकी तो बात आती नहीं है भैया, तो ये बात भी अभी तो ठीक है। निर्वाचित पदाधिकारी ही सरकार में सर्वोच्च ताकत का उपयोग करते हैं, ठीक है, ये बात भी सही है। सरकार की शक्ति शासन के विभिन्न स्तरों के बीच में बढ़ जाती है, ये बात भी सही है। ये तीनों पॉइंट संघीय शासन के हैं, परंतु ये विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच में बढ़ जाना ये नहीं है, तो ये गलत है, तो वो जो गलत है वही सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ, क्वेश्चन नंबर 37, और टोटल तो 40 है। तीन क्वेश्चन के बाद हम लोग क्या करेंगे, Term 2 का पेपर कर लेंगे। कौन सा सुमेलित है, मतलब सही कौन सा है? संघ सूची में पुलिस, कृषि, व्यापार, नहीं भैया, ये किसके हैं? राज्य सूची के। राज्य सूची में प्रतिरक्षा, बैंकिंग, संचार, ये किसके हैं? संघ सूची के। समवर्ती सूची में वन, विवाह, उत्तराधिकार, ये बात सही है, बिल्कुल सही है। और अवशिष्ट शक्ति केंद्र सरकार, ये भी सही है। अब देखो, अब आप बोलोगे सर आपने दो सही लगा दी, तो है भी तो भाई दो सही ना। अब ये मेरी गलती नहीं है, ये मॉडल सेट पेपर जो बनाया है बोर्ड ने, उनकी गलती है, दोनों सही है। ये समवर्ती सूची में वन, विवाह, उत्तराधिकार भी है, अगर इन तीनों में से एक भी नहीं होता ना तो मैं गलत मान लेता इसको, पर तीनों ही है यार। और अवशिष्ट शक्तियां हैं वो भी केंद्र सरकार के पास है, ठीक है, तो ये दोनों ही सही है। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि इनमें से कौन सा एक हित समूह का उदाहरण है। एक हित समूह, टीएमसी, हमने तृणमूल कांग्रेस के बारे में पढ़ा था, पार्टी है। NCP National Congress Party Sharad Pawar वाली पढ़ा था हमने। बीएसपी बहुजन समाज पार्टी पढ़ा था हम लोगों ने। बामसेफ, ये सिर्फ और सिर्फ बामसेफ के बारे में हम समूहों में पढ़ा था, बाकी ये तीनों दल है, तो सही आंसर हमारा बामसेफ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर 39, नेपाल में हुए जनसंघर्ष को, जनसंघर्ष को निम्न में से क्या कहा गया है? पर्यावरण का आंदोलन बिल्कुल भी नहीं है भैया। सूचना के अधिकार का आंदोलन बिल्कुल भी नहीं है। लोकतंत्र के लिए दूसरा आंदोलन, बिल्कुल लोकतंत्र के लिए क्या था, वो आंदोलन था। लास्ट क्वेश्चन, लोकतंत्र और जनसंघर्ष के संबंध में क्या असत्य है? तो असत्य कौन सा है, मतलब मेरे प्यारे बच्चों गलत कौन सा है, मतलब जो सही करूंगा वो गलत होगा और जो गलत करूंगा वही सही होगा। लोकतंत्र का जनसंघर्ष के माध्यम से विकास अवरुद्ध हो जाता है, ये बात सही है क्या? गलत बात है। तो पहले में आपको पता चल गया ये गलत बात है, तो यही क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। फिर भी, फिर भी मैं आगे के पॉइंट्स पढ़ता हूं। लोकतंत्र का जनसंघर्ष के माध्यम से विकास होता है, सही बात है, बिल्कुल होता है। लोकतांत्रिक संघर्ष का समाधान जनता की व्यापक लामबंदी के जरिए होता है, बिल्कुल सही बात है। संघर्ष और लामबंदी का आधार राजनीतिक संगठन होते हैं। तो इसी के साथ हमारा जो क्या था Term 1 का जो MODEL PAPER था बच्चों, वो मैंने आप लोगों को करा दिया है और Term 2 का MODEL PAPER भी हम कर लेते हैं। आइए शुरुआत करते हैं आज के इस पेपर की। इंस्ट्रक्शंस में क्या है, बेसिक बेसिक बातें मैं आपको बता दूंगा, इसमें कोई चिंता वाली बात नहीं है। इनमें यही बात बोली गई है बेसिक इंस्ट्रक्शंस में कि भाई ये जो लघु उत्तरीय प्रश्न है ये 7 प्रश्न है, जिसमें से आपको करने 5 और हर के दो-दो अंक रहेंगे, तो ये 10 मार्क्स के हो जाएंगे। ठीक है, टोटल 7 है, करने कोई 5 है। तो आइए क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। ये मतलब अभी दो-दो मार्क्स के चल रहे हैं। सबसे पहला पूछा गया है कि पशुओं में प्लेग की तरह फैलने वाली बीमारी को क्या कहते हैं। तो देखो पशुओं में जो बीमारी फैलती है उसको क्या नाम से जाना गया है, तो जल्दी से यहां पे लिख दो आंसर।
कौन सी बीमारी है? रिंडर पेस्ट या मवेशी प्लेग। तो रिंडर पेस्ट की जो बीमारी है अफ्रीका महाद्वीप में फैलती है। किसमें फैलती है? पशुओं में फैलती है। तो थोड़ा सा आप इसको अगर एक्सप्लेन करना चाहें तो लिख सकते हैं कि भाई रिंडर पेस्ट 1890 के करीबन अफ्रीका में फैलती है और कैसे फैलती है वो थोड़ा सा बता सकते हैं, नहीं तो नाम भी लिख देंगे तो भी काफी है। दूसरे पे आते हैं, भाप का इंजन का आविष्कार किसने किया था? तो भाप के इंजन का आविष्कार न्यूकोमेन, थॉमस, थॉमस न्यूकोमेन ने करा था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। ठीक है, भारत में उपजाए जाने वाली किन्हीं चार रोपण फसलों के नाम लिखे। देखो चार रोपण फसलें, रोपण फसलों में क्या आता है, जो पूरे बड़े क्षेत्र में क्या है एक ही प्रकार की फसलों को उगाया जाए, ठीक है, जिन्हें क्या करा जाए फिर ब-, बड़े लेवल पे बेचा जाता है, उन्हें हम क्या कहते हैं, रोपण फसलें कहते हैं। तो रोपण फसलों में इन्होंने चार का नाम पूछा है, मैं बता देता हूं। देखिए सबसे पहले चाय लिखिएगा आप, चाय, कॉफी, ओके, उसके बाद गन्ना, रबड़ और केला। ये पांचों क्या है, पांचों की पांचों जो है वो रोपण कृषि के उदाहरण है। तो आप इनमें से कोई भी चार लिख दीजिएगा, या तो आप पांचों ही करिएगा। अब फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है खनिज क्या है, व्हाट इज अ मिनरल। तो खनिज क्या है, खनिज एक प्राकृतिक रूप से विद्यमान है, ठीक है, जो प्राकृतिक नेचुरली प्राकृतिक रूप से विद्यमान है और समरूप तत्वों में पाया जाता है, एक जैसा पाया जाएगा और उनकी एक आंतरिक संरचना, निश्चित आंतरिक संरचना उसकी होगी। तो खनिज के बारे में और डायरेक्ट देखो इसकी डेफिनेशन मैंने, अ, ज-, कराया है जब वीडियो बनाया है तो उसमें बताइए, ए, कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो आपको ढूंढने में प्रॉब्लम है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे हैं किताब में से उठाकर अगर आपने सीरियसली वीडियोस देखे ना मेरे तो बिल्कुल आपको समझ में आ जाएगा। दूसरा बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में राजनीतिक दलों की संख्या कितनी है? तो भारत में राजनीतिक दलों की संख्या कितनी है, यहां पे आप लिखिएगा साढ़े सात सौ से ज्यादा, साढ़े सात सौ से ज्यादा क्या है भारत में राजनीतिक दल है जो क्या हो भारतीय निर्वाचन आयोग से पंजीकृत है या रजिस्टर्ड है। तो भारतीय निर्वाचन आयोग से कम से कम साढ़े सात सौ से ज्यादा क्या है, अ, राष्ट्र जो राजनीतिक दल है वो पंजीकृत है। यहाँ पे राष्ट्रीय दल मत लिख दीजिएगा, राष्ट्रीय दल या क्षेत्रीय दल, सिर्फ बात राजनीतिक दलों की हो रही है। इन राजनीतिक दलों में से फिर दर्जा मिलता है क्या है, राष्ट्रीय दल और क्षेत्रीय दल। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से पार्टी में वाले में से पूछा है, बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक थे कांशीराम, कांशीराम, मान्यवर कांशीराम भी कहा जाता है। ठीक है, तो कांशीराम क्या है, बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, मुद्रा को विनिमय का माध्यम क्यों कहा जाता है? Why is the money called a medium of exchange. तो मुद्रा को विनिमय का, विनिमय का मतलब एक्सचेंज का माध्यम क्यों कहा जाता है? तो देखो ये आप इसमें ये लिखिएगा कि मुद्रा को विनिमय का माध्यम इसलिए कहा जाता है क्योंकि, क्योंकि भारतीय रिजर्व बैंक भारतीय रिजर्व बैंक से प्राधिकृत होती है, क्योंकि जो मुद्रा है वो भारतीय रिजर्व बैंक से प्राधिकृत होती है और जो भारतीय रिजर्व बैंक है वो सरकार के अधीन है। तो इसलिए मतलब क्या है कि जो मुद्रा है वो सरकार के द्वारा प्राधिकृत है, वो सरकार के द्वारा चलाई हुई है, इसलिए पूरा भारत या पूरे देश की जो जनता होती है वो उसे विनिमय का माध्यम या मीडियम ऑफ एक्सचेंज उसे एक्सेप्ट करती है। ये जितने भी क्वेश्चन थे ना, ये सारे दो दो मार्क्स के थे। अब इनमें से आपको कोई भी पांच करने थे, सात दिए हुए थे, कोई भी पांच करने थे, जो भी आपको दो डिफिकल्ट लगे उनको आप छोड़ दीजिएगा और बाकी पांच कर करके आगे बढ़ जाइएगा। फिर आते हैं लघु उत्तरीय प्रश्नों में, जिनमें से भी अब आपको क्या है पांच ही करने हैं, इनमें भी आपको क्या है पांच ही करने हैं। क्वेश्चन अपन को दे रखे हैं सात, आठ से चौदह तक का दे रखा है। ये जो है ये तीन तीन मार्क्स के भैया, पांच या पंद्रह, ठीक है, दस के वो हो गए, पंद्रह के हो गए पच्चीस, और अब आगे पंद्रह का और आ जाएगा। फिर बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की, जी सेवेंटी सेवन की स्थापना क्यों की गई? तो जी सेवेंटी सेवन, जी सतहत्तर की स्थापना क्यों करी गई, ये बात बताइए। देखिए जी सेवेंटी सेवन की जो स्थापना करी वो करी किसने? विकासशील देशों ने करी है। किसने करी है? विकासशील जो देश है उन्होंने इसकी स्थापना करी है। अब इन्होंने ये स्थापना क्यों करी? इनके तीन चार उद्देश्य हैं। पहला उद्देश्य तो यह है कि जो उनके संसाधन है, उनके देश के जो संसाधन है, उन पे उनका सही तरीके से, सही मायने पर उनका क्या हो, अधिकार हो, पहली बात। दूसरा पॉइंट यह है कि जो कच्चे माल हमारे देश के हैं उनका जो बाहर के देश और या विदेशी की जो कंपनियां इस्तेमाल कर रही है उस पर हमें सही दाम मिले, मतलब कच्चे दामों पे, कच्चे माल पे हमें सही दाम मिलना चाहिए, ठीक है। और विदेश की जो बड़ी-बड़ी शक्तियां हैं वो हमें हमारे विकास के लिए क्या है, सहायता प्रदान करे, हमें मदद करे, और हम भी हमारा प्रोडक्ट क्या है, हम भी हमारा माल विदेश में पहुंचा सके, हमें भी मार्केट बाजार उपलब्ध कराया जाए। तो ये चार मुख्य मांग विकासशील देश करते हैं, इसलिए जी सतहत्तर की स्थापना करी जाती है। डायरेक्ट क्वेश्चन किताब में से पूछा गया है। फिर बात करते हैं पहले विश्व युद्ध के समय भारत का औद्योगिक उत्पादन क्यों बढ़ा? तो पहले विश्व युद्ध के समय भारत का औद्योगिक उत्पादन क्यों बढ़ा? तो देखो, सेना की जरूरतों को पूरा करने के लिए, आप क्या लिखेंगे यहाँ पे, सेना की जरूरतों को पूरा करने के लिए क्या है, पहले विश्व युद्ध में भारत में औद्योगिक उत्पादन बढ़ा। और वो है जो इस निम्न प्रकार से, कैसे, क्या क्या कारण था भाई, सेना के लिए कपड़े बनाना, सेना के लिए ड्रेस बनाना, जूट की बोरियां बनाना, ठीक है, उनके घोड़ों के लिए जीन बनाना, तो ये जो काम थे ये सारे काम क्या है उद्योगों में होने लगे। जो उद्योग पहले एक शिफ्ट में एक पाली में काम करते थे, अब वो दो दो पाली में काम कर रहे हैं। पहले और भी नए उद्योग लगाए गए, इस कारण क्या हुआ कि भारत में औद्योगिक उत्पादन बढ़ जाता है। और जब विश्व युद्ध होता है तो बहुत ज्यादा उछाल आ जाता है किसमें, औद्योगिक उत्पादन में, और विश्व युद्ध खत्म होते ही वापस से औद्योगिक उत्पादन बिल्कुल शांत ठंडा हो जाता है। फिर बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की, भारत में लौह अयस्क के किन्हीं तीन वितरण क्षेत्र के नाम लिखे। तो यहाँ पे देखो ये पेटिया पूछ रहा भैया, ठीक है, पेटी पूछ रहा है तो यहाँ पे चार पांच पेटियां पड़ी थी अपन ने, तीन की बतानी है। झारखंड उड़ीसा पेटी बता दीजिए, दुर्ग बस्तर वाली पेटी बता दीजिए, कुद्रेमुख वाली पेटी के बारे में बात कर लीजिए, महाराष्ट्र गोवा पेटी के बारे में, चार में से किसी तीन के बारे में लिखिए। आपको यहाँ पे लिखना भी है, सिर्फ जो मैं बता रहा हूँ वो नाम लिख करके नहीं, उनको एक्सप्लेन भी करना, और एक्सप्लेनेशन तो आपने वीडियो में देखा ही होगा बच्चों। एग्जैक्टली देखिए, MODEL PAPER कराने का जो उद्देश्य है हमारा वो ये है कि आपको एग्जैक्ट पता चल जाए इसका लिखना क्या है, ठीक है, कौन सा पॉइंट डालना है। फिर वो पॉइंट तो हमने वीडियोस में भी डिस्कस करें, वो तो इतना पढ़ा ही होगा आप लोगों ने, ऐसा तो है नहीं कि पहली बार आप कॉपी पेन लेकर के बैठ रहे हो कि हाँ चलो आज मनीष सर का MODEL PAPER देखेंगे। ओके, पर मैं झारखंड Board वालों को तो एक सलाह देता हूँ कि अगर जिसने नहीं भी पढ़ा हो ना तो पांचों MODEL PAPER सोल्व कर ले। पांचों ये MODEL PAPER जो सेट दे रखे हैं आपके गवर्नमेंट ने, सरकार ने, वो कर ले, काफी है, इनफ है। चालीस में से तीस तक का तो आंकड़ा बन जाएगा, पच्चीस तीस पच्चीस तीस बन जाएगा, और जिन्होंने मेहनत करी वो तो उनचालीस चालीस भी ला सकते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, लोकतंत्र में राजनीतिक दलों की जरूरत क्यों है। देखो जरूरत क्यों होती है ये बात ध्यान रखिएगा। जरूरत इसलिए है क्योंकि हमें उनसे काम है, ठीक है ना भाई। हमारी जरूरत किसी को कब होती है? जब उन्हें हमसे काम होता है ना। तो मतलब बात क्या है, काम बताने हैं। ओवरऑल से सीधी सी बात यह है कि राजनीतिक दलों के क्या बताने हैं, कार्य बताने हैं। तो भैया यहाँ पे कार्य लिख दो। अब राजनीतिक दलों की जरूरत है तो उसमें कार्य बताने हैं। सबसे पहला, दल चुनाव लड़ते हैं, ठीक है, दल चुनाव लड़ते हैं, उम्मीदवारों का चुनाव करते हैं दल, ठीक है, अलग अलग नीतियां हमारे सामने रखते हैं, ठीक है, मुद्दों को उठाते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट काम सरकार बनाते हैं, ठीक है। अब एक दल सरकार बना लेगा तो बाकी वाले क्या करेंगे, विपक्ष की भूमिका निभाएंगे। कल्याण कार्यक्रम हमारे लिए चलाते हैं। ये सारे के सारे, मैं कह रहा हूं ना, पॉलिटी और इको का तो आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए बच्चों। मैंने पहले पूरा सिलेबस कराया है पॉलिटी इको का, उसके बाद मैंने पूरे वन शॉट्स दिए हैं इनमें सभी चैप्टर्स के, उसके बाद मैं दोनों की मैराथन भी ले चुका हूं, उसके बाद एमसीक्यूज की भी मैराथन ली है। तो इनमें तो कोई डाउट आना ही नहीं चाहिए भी। इनमें भी अगर कोई बोले ना सर ये बात मुझे समझ में नहीं आ रही है, तो मैं सही बता रहा हूँ, झारखंड में आकर के थप्पड़ मार के जाऊंगा। लोकतंत्र किस प्रकार सामाजिक विविधता में सामंजस्य स्थापित करता है? सबसे पहली बात तो यह है कि सामंजस्य का मतलब क्या है। सामंजस्य का मतलब है तालमेल बिठाता है। देखो अब जो अलग-अलग सामाजिक विविधता है, मतलब जो अलग-अलग समुदाय के लोग हैं, उनमें किस प्रकार से सामंजस्य बिठाता है, किस प्रकार से तालमेल बिठाता है, ये चीज हम लोगों को देखने की जरूरत है। तो देखो सामाजिक विविधताओं में सामंजस्य इस प्रकार से बिठाता है लोकतंत्र। पहली बात तो लोकतंत्र क्या है, जनता का व्यवस्था है, जनता की व्यवस्था है। और लोकतंत्र में सभी लोग क्या है, समान है, सभी लोग बराबर है, चाहे वो किसी जाति का हो किसी धर्म का हो। तो पहला पॉइंट आप क्या लिखेंगे कि लोकतंत्र में सभी जो समुदाय के, सभी जाति धर्म के जो लोग हैं वो एक समान होते हैं। दूसरे पॉइंट में लिखे सबको अपनी बात रखने का और अपने संगठन बनाने की पूरी पूरी आजादी होती है। फिर तीसरे पॉइंट में लिखेंगे जब देश में सभी को आजादी होती है, एक संगठन अगर ज्यादा भारी होने लग जाता है, एक संगठन अगर अपनी मनमानी चलाने लग जाता है, तो दूसरे संगठन सरकार को याद दिलाते हैं कि ये गलत कर रहे हैं, इन पे भी रोक लगाई जाए। और जो सरकार है दोनों संगठनों को देख करके एक बीच का रास्ता निकालेगी कि भाई ये काम भी इनकी तरफ भी ना करे और उनकी तरफ भी ना करे, जो सही काम है वही करना चाहिए। तो इस प्रकार से क्या है, विविधताओं में सामंजस्य तालमेल बिठाता है, क्योंकि सबको समान अधिकार होते हैं, सबको संगठन बनाने के अधिकार होते हैं। और जो संगठन होते हैं वो जब एक कोई दूसरे समुदाय का संगठन भारी होने लग जाता है तो उसको सप्रेस करने के लिए, उसको दबाने के लिए, जो सही मांग है देश के लिए उसकी बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से की तरफ बढ़ते हैं। तो वैश्वीकरण से आप क्या समझते हैं? तो देखो भाई बहुत इजी सी डेफिनेशन दे रखी है वैश्वीकरण की कि जो विभिन्न देश है, अलग-अलग देश है, उनके बीच में क्या होना, परस्पर संबंध होना, ठीक है, मतलब उन लोगों के बीच में क्या है, रिलेशन बढ़ना, और जब वो रिलेशन बढ़ता है और उस रिलेशन से क्या होता है, तीव्र एकीकरण होता है, ठीक है, फास्ट इंटीग्रेशन होता है पूरी दुनिया का। जो ये एकीकरण हो रहा है ना, यही क्या है, वैश्वीकरण है। जब पूरे देश एक होने लग जाए तो वो क्या है, वैश्वीकरण कहलाता है। यही बात मैंने आप लोगों को समझाई है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन भी हमारा कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ देखते हैं, बहुराष्ट्रीय कंपनियां किन्हें कहा जाता है? What are called multinational company. तो बहुराष्ट्रीय कंपनी किन्हें कहा जाता है? बहुराष्ट्रीय कंपनियां वह होती है जो क्या है, दो या उससे अधिक देशों में क्या हो, अपनी जो कंपनी उसको स्थापित कर करके बैठी हो या उन पर स्वामित्व चल रहा हो, मतलब एक से अनेक देशों में उनकी चल रही हो, वो बहुराष्ट्रीय कंपनियां कहलाती है। तो चलिए अब बढ़ते हैं बड़े उत्तरों की तरफ। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, इनमें से आपको कोई भी तीन प्रश्नों के उत्तर देने हैं। अब देखो तीन क्वेश्चन करने हैं और हर क्वेश्चन का जो वेटेज है वो पांच मार्क्स का है, तो पंद्रह मार्क्स का हो जाएगा। दस शुरुआत के, फिर पंद्रह बीच में तीन तीन वाले और फिर पांच पांच वाले, तो पंद्रह, टोटल चालीस मार्क्स का आपका पेपर हो जाएगा। और अच्छी बात यहाँ पर यह है कि जो पांच क्वेश्चन दिए हुए ना, उनमें से एक मैप भी है, तो जिनको मैप में प्रॉब्लम है वो मैप छोड़ सकते हैं और बाकी क्वेश्चन कर सकते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को, क्या कहता है कि कॉर्न लॉ समाप्त करने के बारे में ब्रिटिश सरकार के फैसले के प्रभावों की व्याख्या करें। सबसे पहले तो आप ये बताओ कि कॉर्न लॉ क्या होता है। तो कॉर्न लॉ जो मक्के के आयात पर जो सरकार ने पाबंदी लगा दी थी उसको क्या है, कॉर्न लॉ कहा गया है। अब उसका क्या प्रभाव पड़ा, देखो जब पाबंदी लगा दी गई तो क्या है, जो देश में है वो भैया देश में तो पहले ही कमी थी तो महंगाई हो गई थी। जब महंगाई हो गई तो लोग खरीद नहीं पा रहे थे, तो इसलिए लोगों ने डिमांड करी कि कॉर्न लॉ को क्या कर दिया जाए, समाप्त कर दिया जाए। तो कॉर्न लॉ को फिर समाप्त कर दिया गया। उसके बाद क्या हुआ, बहुत सस्ते में मक्का आने लगा और सस्ते में मक्का आने लगा तो लोग बहुत खाते थे, बहुत उनकी शक्ति बढ़ गई, खूब खरीदते थे और खूब खाते थे। तो उससे क्या है कि जो अति उत्पादन है ना उसकी स्थिति और मतलब लोगों को जो किसान है, ब्रिटिश जो किसान है, उनकी स्थिति बुरी हो जाती है। यह आप चैप्टर फोर जो खोलेंगे औद्योगिकरण का युग, उसमें से क्वेश्चन पूछा गया है कौन लोग के बारे में, मैंने पूरा बता रखा है। एक नई विश्व अर्थव्यवस्था का जो उदय होता है उसमें पूरा डिटेल में है, वहां से आप आंसर चाहे लिख सकते हैं, देख सकते हैं अगर कहीं प्रॉब्लम आती है तो। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजनीतिक दलों के सुधार के उपायों की चर्चा करें। तो राजनीतिक दलों को कैसे कैसे सुधारा जा सकता है, <laughs> तो सबसे पहले तो लिख दीजिएगा सर कभी नहीं सुधारा जा सकता जीवन में, ठीक है, ये तो मजाक के लिए है, ठीक है, बट कैसे सुधारा जा सकता है, तो इसमें क्या क्या काम करेगा वो देखो। एक तो दल बदल कानून की बात लिखिएगा। देखो पहले आपको ये सात आठ पॉइंट लिख करके देने हैं और फिर उसके बाद आप उनको एक्सप्लेन भी करना है क्योंकि पांच पांच मार्क्स का है। दल बदल कानून की बात करिएगा, ठीक है। उसके बाद एक शपथ पत्र का जो हाई कोर्ट ने बोला था कि शपथ पत्र में क्या करा जाए, शपथ पत्र में क्या होगा जिसमें कि आपराधिक मामलों और संपत्ति के बारे में बताया जाएगा। उसके अलावा जो सभी संगठन है, जो सभी भी पार्टियां हैं, वो अपने सांगठिक चुनाव कराए, सदस्यों की सूची रखे कि भाई कौन कौन से सदस्य हमारे पास है और संगठित चुनाव कराए। चुनाव है वो बिल्कुल ओपन में होने चाहिए, ओके। और उसके अलावा क्या है, आयकर का रिटर्न भरे, मतलब इनकम टैक्स भरे।
आयकर का रिटर्न भरा जाना चाहिए, महिलाओं को सही प्रतिनिधित्व देना चाहिए, महिलाओं को बराबर का प्रतिनिधित्व देना चाहिए, उनको बड़े पद है उनमें उनको हिस्सेदारी देनी चाहिए, ठीक है। उसके अलावा दो बहुत बड़े काम है जिनसे सुधारा जा सकता है। एक तो लोग राजनीतिक दलों पर दबाव बनाए, और दबाव कैसे बनाएगा, मीडिया के थ्रू बना सकता है, पोस्टर पैम्पलेट उनके थ्रू बना सकता है, पार्टियों को लताड़ सकता है, मना कर सकता है जाओ हम तुम्हें वोट नहीं देंगे क्योंकि तुम इस हमारा काम नहीं कर सकते हो। या जो लोग खुद बदलाव चाहते हैं वो खुद क्या करे, राजनीति में जाए और उसमें सुधार करे। इन कामों से हम राजनीतिक दलों को सुधार सकते हैं। फिर बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 17 की तरफ। कहता है कि ऋण के औपचारिक और अनौपचारिक स्रोतों के अंतर को स्पष्ट करें। तो देखो औपचारिक और अनौपचारिक, इसमें कुछ पॉइंट्स आप लिख सकते हैं। औपचारिक में सबसे पहला कौन आता है? औपचारिक में आता है बैंक आती है, सहकारिता, सहकारिता समिति आती है। इसमें अनौपचारिक में कौन आता है? अनौपचारिक में आता है महाजन, साहूकार, दोस्त, मित्र, रिश्तेदार, ये सब लोग आते हैं। इसको सरकार के द्वारा, मतलब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा के कारण द्वारा क्या करा जाता है, निर्देशित करा जाता है और उन पर नजर रखी जाती है अगर ये कोई गलत काम करते हैं तो। इन पे किसी प्रकार की कोई नजर नहीं है। ये लोग ब्याज बहुत कम लेते हैं, जब उधार लेते हैं तो ये ब्याज बहुत ज्यादा लेते हैं। जो इनका सिस्टम है वो बेहतरीन सिस्टम है, ठीक है। ये सबको पैसा देते हैं, गरीब को भी, किसी को भी, कोई किसी प्रकार की समस्या नहीं करते। और ये लोग क्या है, ये कर्ज जाल में लोगों को फंसाते हैं, ये लोगों को क्या है, कर्ज जाल में फंसाते हैं। और यहाँ पे क्या है, जब पैसा लेने का जो तरीका होता है वो बिल्कुल साफ सुथरा होता है और यहाँ पे नाजायज तरीकों से पैसा निकलाया जा सकता है। इस प्रकार के अन्य काफी पॉइंट्स जो आप इनमें लिख सकते हैं और 5 मार्क्स आराम से पा सकते हैं। जब यहाँ पे अंतर पूछा तो कोशिश करिएगा आप टेबल बना करके इस अंतर को क्लियर करें, ओके। फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत में चाय की खेती कहाँ की जाती है, इसके आवश्यक भौगोलिक परिस्थितियों का वर्णन करें। तो भारत में चाय की खेती कहाँ कहाँ करी जाती है, उन जगहों के नाम लिख दीजिएगा कि भाई असम में करी जाती है, दार्जिलिंग में करी जाती है, वहां पे करी जाती है, ठीक है। भौगोलिक परिस्थितियों में क्या है भाई, उष्ण उपोष्ण कटिबंधीय में भी इसको उगाया जा सकता है, ओके। और इसके अलावा क्या है, इसको बौछारें चाहिए, बौछारें चाहिए, सघन परिश्रम, बहुत ज्यादा परिश्रम चाहिए। तो जो चाय का टॉपिक हमने कृषि में पढ़ा है ना भैया, वो पूरा का पूरा उठा करके लिख दीजिएगा, उसके बारे में कुछ बात भी सोचनी भी नहीं है आप लोगों को। पूरा का पूरा टॉपिक उठा करके लिख दीजिए, जो भी 7-8 पॉइंट उसमें मैंने लिखवा रखे हैं वो सारे के सारे पॉइंट आप लिख दीजिएगा, तभी जाकर के आपको 5 नंबर मिलेंगे अगर आपको 5 नंबर चाहिए तो। फिर आते हैं मानचित्र के क्वेश्चन पे। मानचित्र को पढ़कर दिए गए नाम चिन्हित क्षेत्र के सामने लिखिए। नवेली कोयला खान के बारे में बात करें, झरिया रानीगंज, दिगबोई, मुंबई हाई और सिंगरेनी, ठीक है, 5 जगह तो आ जाइए देख लेते हैं। अब, अब झारखंड बोर्ड में बच्चों को इतनी आसानी कर दी है, मतलब पहली बात तो आप मैप का भी क्वेश्चन छोड़ सकते हैं। दूसरी बात यहाँ पे बिल्कुल टिक करके दिया है कि भाई ये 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 वाला है। तो देखो मैं ऊपर पहले लोकेशन डाल देता हूँ और फिर उसके बाद अपन यहाँ पे बात करेंगे, ओके। बिल्कुल इजी सा MODEL PAPER है, अगर ऐसा आ गया ना तो मेरे बच्चे के पूरे में से पूरे आएंगे सबके। देखो सबसे पहले पूछा है नवेली कोयला, तो वह वहां मैं एक लिखूंगा तो पता नवेली कोयले के बारे में बात कर रहा है। झरिया रानीगंज 2, दिगबोई तीन, मुंबई हाई चार और सिंगरेनी पांच। ठीक है, तो सबसे पहले नवेली कोयला खान, फिर झरिया रानीगंज, ओके, और फिर दिगबोई, फिर मुंबई हाई और फिर सिंगरेनी। तो ये नेवेली का ये वाला स्थान, ये तमिलनाडु का पहला, ठीक है। दूसरी फिर बात क्या बोली थी, झरिया रानीगंज, ये दो। तीसरा दिगबोई, चौथा पॉइंट कौन सा बोला गया है, मुंबई हाई का, और पांचवा जो पॉइंट बोला गया है वो बोला गया है सिंगरेनी का। ठीक है, तो इसी के साथ जो हमारा ये MODEL PAPER है ये कंप्लीट होता है और बिल्कुल आसान MODEL PAPER है बच्चों। 40 में से 40 आप लोग पूरे ला सकते हैं और मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हमेशा है। मेहनत करते रहिए, लगातार निरंतर मेहनत करते रहिए। और जो बात मैंने पहले दिन बोली थी वही आखिरी दिन भी बोलता हूं कि मेहनत विफल नहीं होगी बच्चों। अगर आपने सच में मेहनत करी है ना तो मेहनत खराब नहीं होगी। और अभी तक अंतिम सांस तक लड़िए, बेहतरीन पेपर होंगे। और Term 1 में जो हुआ सो हुआ, Term 2 की सोचिए और Term 2 में बेहतरीन रिजल्ट झारखंड Board के बच्चे बनाइए। ठीक है, तो आप सभी को बहुत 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 बधाई, ऑल द बेस्ट, बहुत सारा। ठीक है, अच्छे से पेपर कर करके आइएगा और फिर फोन करिएगा सर कि हमारे full out of full marks social में आए हैं। All the best, thank you so much. आप अपने चैनल को लाइक करें, Share करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आगे कभी। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।